चितरपु जिले के नौगाउं थाना शेतर के गराम सडेदी निवासी राजपूत परिवार ने गुरुवार को पुलिस दिख्षक का रहला में शिकायती आवेदन देती हुए बताया कि गाउं में मौझूद परिवार की पुष्टैनी जमीन पर गाउं के ही कुछ दबंगो ने कबज़ा कर लिया है आवेदन देकर परिवार ने दबंगों के विरुद कारवाही करने की मांग की है सडेदी निवासी रामकेशन राजपूत ने बताया कि गाउं में ही उसके पिता के नाम पर पुष्टैनी मकान है जिस पर गाउं के दबंगर विरुच किशोर कुश और हर पल पाल ने कबज़ा कर लिया है इसी मकान की जमीन पर शासन दोरहों से पी-एम आवाद सुई कित्र किया गया है लेकिन कबज़ा होने की वजह से आवास का निर्मार नहीं हो पा रहा है दबंगों ने मकान की कच्ची दीवारे तोड़ कर नीव खोदना शुरू कर है और रोकने पर मार पीट करने की धंकी भी उनके द्वारा लगातार दी जा रही है रामकिशन के मताबिक उसने लोगासी चौकी और नौगाओं थाने में मामली की शिकायत की थी लेकिन अभी तक कोई कारवाही नहीं हो सकी है एसपी को अविजन देकर रामकिशन ने पाने बहां पर दुकत्ची दीवा ने तोड़कर उन लोगों ने खुदे रिया दर्वाजा तोड़कर पत्थर लगा दिये हैं चाल लोग कब अंदा जाने से मना कर रहे हैं पत्थ हरुआ और कुलाड़ी लेके मानने के लिए आते हैं माता को और हम लोगों को